जय हिंद दोस्तों, मैं हूं chetan vispute, chartered accountant. आज का हमारा वीडियो है query solution part two. जैसा कि आप सब जानते हो, हर सैटरडे मैं query solution लेकर आता हूं। तो इस बार भी मेरे पास कई सारे क्वेश्चन आए थे, उसमें से मुझे तीन क्वेश्चन tds के ऊपर आए थे, इसलिए आज मैं tds का मेन जो है वो प्रेजेंटेशन देने वाला हूँ। उसके अलावा चार क्वेश्चन मुझे इनवैलिड क्वेश्चन आ गए थे जिसकी वैलिडिटी कोई है नहीं, इसलिए मैं उसको कवर नहीं कर रहा हूँ। एक पर्सन ने पूछा था कि ट्रांस वन ओपन होने की क्या पॉसिबिलिटी है, तो सर वो पॉसिबिलिटी मुझे कैसे पता चलेगी, मैं कोई जीएसटी डिपार्टमेंट में तो हूँ नहीं, और इसका आंसर अगर कोई जीएसटी डिपार्टमेंट में है तो भी वो नहीं दे पाएगा अनलेस गवर्नमेंट डिसाइड करे, तो इसलिए वो क्वेश्चन भी मैंने कवर नहीं किया है। तो सबसे पहले हम tds के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। इन शॉर्ट मैं प्रेजेंटेशन ही दे देता हूँ तो उनका क्वेश्चन का जो आंसर है वो अपने आप उन्हें मिल जाएगा। तो सबसे कॉमन क्वेश्चन होता है कि tds कब डिडक्ट करना होता है। लोगों को ये कंफ्यूजन है कि tds कब डिडक्ट करें हम लोग। तो कॉमन आंसर आपको ये मिल जाता है, अगर आप पिछले साल में, पिछले फिनेंशियल ईयर में अगर ऑडिट में कवर हो तो आपको डिडक्ट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। तो ये जो कंसेप्ट है, कॉमन आंसर है, वो सही नहीं है। उसके लिए हमें सेक्शन पढ़ना पड़ेगा। इसलिए जो कॉमन सेक्शन जो हर बार यूज होती है रूटीन लाइफ में, मैं उसके ऊपर डिस्कशन लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले section one ninety four A, one ninety four H, one ninety four I, one ninety four J, अगर ये आप चारों सेक्शन का जो प्रोविजो है वो पढ़ोगे तो आपको सेम मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आप एक सेक्शन मिस करोगे, section one ninety four C, उसके प्रोविजो में जो लिखा है वो थोड़ा अलग लिखा हुआ है। तो पहले चारों का जो प्रोविजो है वो हम एक बार पढ़ लेते हैं, फिर वन नाइंटी फोर सी का प्रोविजो पढ़ाऊंगा और वो हम देखेंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या है। तो ये चारों सेक्शन का जो प्रोविजो है सेम टू सेम है, एक बार पढ़ लेते हैं क्या है। Provided that an individual or H U F whose total sales, gross receipt or turnover from the business or profession carried on by him, ये देखिए मैंने यहाँ पे अंडरलाइन किया, इसे ध्यान से पढ़िएगा, him exceeds the monetary limit specified under clause A or clause B of section forty-four A B during the financial year immediately preceding the financial year in which such interest, यहाँ पे interest word है, ये मैंने इसका कॉपी किया, आप इंटरेस्ट की जगह पे बाकी की जो सेक्शन के जो वर्ड है उसको सब्स्टिट्यूट कर देना है। Is credited or paid shall be liable to deduct income tax under this section. अब सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा section forty-four A B clause A और क्लोज बी के अंदर लिमिट क्या है। क्लोज ए के अंदर लिमिट है एक करोड़ और क्लोज बी के अंदर लिमिट है पचास लाख रुपया। अगर ये लिमिट, ये मॉनेटरी लिमिट के ऊपर अगर आपका जो टर्नओवर है या सेल्स है, ग्रॉस रिसिप्ट अगर क्रॉस हो जाता है तो इन चारों सेक्शन में आपको tds डिडक्ट करना पड़ेगा, टैक्स को डिडक्ट करना पड़ेगा और वो गवर्नमेंट में सबमिट करवाना पड़ेगा। अब चाहे आपने ऑडिट करवाया हो या ऑडिट नहीं करवाया हो, आपकी लायबिलिटी बनती है कि आपको tds डिडक्ट करना रहेगा। अब कुछ लोग ऐसा पूछेंगे कि सपोज करो हमारा टर्नओवर है वन वन पॉइंट फाइव करोड़ और हमने ऑडिट नहीं करवाया है, हमने फोर्टी फोर एडी में रिटर्न फाइल कर दिया है यहाँ पर, क्योंकि फोर्टी फोर एडी के लिमिट है, फोर्टी फोर एडी की जो लिमिट है वो दो करोड़ की है, तो क्या tds की लायबिलिटी आएगी? तो आंसर है यस आएगी, क्योंकि यहाँ पर टैक्स ऑडिट की बात नहीं करी गई। यहाँ पर कहा है कि अगर मॉनेटरी लिमिट से ज्यादा आपका सेल्स या ग्रॉस रिसिप्ट या टर्नओवर है तो आपको टैक्स डिडक्ट करना पड़ेगा। तो इस हिसाब से आपको tds की लायबिलिटी बन जाती है। अब आगे देखते हैं हम section one ninety four C. Section one ninety four C में अगर आप एक्सप्लेनेशन पढ़ोगे तो एक्सप्लेनेशन में क्लोज वन में स्पेसिफाइड पर्सन का है और उसके भी क्लोज एल और उसका सब क्लोज बी अगर आप देखोगे उसमें क्या लिखा है, is liable to audit of account under clause A और clause B of section forty four A B during the financial year immediately preceding the financial year in which such sum is credited or paid to the account of the contractor. one ninety four C में देखिए आप अगर बाकी की सेक्शन और ये सेक्शन में देखोगे आपको थोड़ा डिफरेंस मिलेगा। यहाँ पे लायबल टू ऑडिट लिखा है अंडर क्लोज ए और क्लोज बी। अगर कोई पर्सन फोर्टी फोर ए बी के क्लोज ए और क्लोज बी के अंदर ऑडिट के लिए लायबल है तो उसको one ninety four C applicable होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अब लायबल कौन होगा, when liable, कब लायबल होगा वो देख लेते हैं। अगर टर्नओवर दो करोड़ से ज्यादा बढ़ जाता है तो तो हंड्रेड परसेंट वो लायबल है ही, क्योंकि उसे forty four A B clause A के अंदर ऑडिट करवाना ही पड़ेगा। या तो फिर टर्नओवर जो है यहाँ पे टी सी लिख दिया, टी और आएगा, T C sorry turnover exceeds one crore और फोर्टी फोर एडी का यूज नहीं किया है। सपोज आपका टर्नओवर है one crore and twenty lakhs और आपने फोर्टी फोर एडी का यूज ना करके कंपलसरी ऑडिट जो है forty four A B clause A के अंदर ऑडिट करवाया है तो भी आपको ये सेक्शन एप्लीकेबल हो जाएगा। और दूसरा क्लोज बी, वहां पे पचास लाख की लिमिट है, अगर पचास लाख क्रॉस हो जाता है आप लायबल हो under section forty four A B clause B, तो भी आपको ये सेक्शन एप्लीकेबल हो जाएगी। I hope आपको दोनों जो सेक्शन है, दोनों जो प्रोविजन है उनके बीच का डिफरेंस पता चल गया होगा। एक में ऑडिट की बात करी गई है और बाकी की जो सेक्शंस है वहां पे मॉनेटरी लिमिट की बात करी गई है। तो I hope आपका डाउट जो होगा क्लियर हो चुका होगा। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना। Thank you for watching दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।